प्रिय विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे चुंबकन तीव्रता क्या है, चुंबकीय प्रवृत्ति और पारगम्यता क्या होती है, इनके मध्य क्या संबंध है और इलेक्ट्रॉन का चक्रण चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है। किसी भी पदार्थ की चुंबकन तीव्रता को हम डिफाइन करते हैं कि पदार्थ का कुल चुंबकीय आघूर्ण क्या है उसके आयतन की तुलना में, यानी प्रति इकाई आयतन का जो पदार्थ का कुल चुंबकीय आघूर्ण है वो उसकी चुंबकन तीव्रता कहलाती है। अगर उसमें एन एटम हो तो एक एटम का जो चुंबकीय आघूर्ण है वो म्यू वन हो, दूसरे एटम का चुंबकीय आघूर्ण म्यू टू हो, तीसरे एटम का चुंबकीय आघूर्ण म्यू थ्री हो और एनवे एटम का म्यू एन हो, तो जो पदार्थ का कुल चुंबकीय आघूर्ण निकलेगा वो इन सब का योगफल होगा। तो इसलिए हम इसको दिखा सकते हैं summation over I mu I से। तो पदार्थ का कुल चुंबकीय आघूर्ण डिवाइडेड बाय जो आयतन है वो कहलाता है पदार्थ की चुंबकन तीव्रता। और जो चुंबकन तीव्रता है वो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकन क्षेत्र की क्या होती है, समानुपाती होती है, क्योंकि हमने देखा था कि चुंबकीय आघूर्ण किस पर निर्भर है, चुंबकीय क्षेत्र पर भी निर्भर है। तो इसलिए जो चुंबकन क्षेत्र है उसके समानुपाती होती है चुंबकन तीव्रता। तो ये समानुपाती का चिन्ह जब हम हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है जिसे हम कहते हैं चुंबकीय प्रवृत्ति। तो m is equal to chi M H। तो यहाँ से हम h जानते हैं क्या होता है, B upon mu zero होता है निर्वात के लिए। तो चुंबकीय प्रवृत्ति को अगर मैं देखूं तो उसका मान हो जाएगा m अपॉन एच, और अगर h का मान एकांक हो जाए तो m का मान किसके बराबर हो जाएगा, काई m के बराबर हो जाएगा। यानी कि एकांक मान के चुंबकन क्षेत्र से जो हमें पदार्थ में चुंबकीय तीव्रता मिलती है, चुंबकन तीव्रता मिलती है, वो किसके बराबर होती है, चुंबकीय प्रवृत्ति के बराबर होती है। और इसका मान पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो जब हम पदार्थों को विभिन्न कैटेगरी में बांटते हैं तो वो इस बात पे डिपेंड करता है कि वो चुंबकीय क्षेत्र के प्रति क्या व्यवहार है उनका और उनके चुंबकन प्रवृत्ति के मान क्या हैं। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ की जब हम बात करते हैं, डायमैग्नेटिक मटेरियल्स की हम बात करते हैं, तो ये बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से हल्के से प्रतिकर्षित होते हैं, इसलिए तो इनके चुंबकन तीव्रता का जो मान है वो उसके आधार पर जब हम चुंबकीय प्रवृत्ति निकालते हैं तो चुंबकीय प्रवृत्ति ऋणात्मक होती है और इसका मान कैसा होता है, कम होता है, अल्प होता है। पैरामैग्नेटिक जो पदार्थ हैं, अनुचुंबकीय जो पदार्थ हैं, वो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के प्रति थोड़े से आकर्षित होते हैं, इसलिए इनकी चुंबकीय प्रवृत्ति के मान धनात्मक होते हैं और अल्प होते हैं। और जो लोह चुंबकीय पदार्थ हैं वो बहुत अधिक बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की ओर आकर्षित होते हैं, इसलिए उनकी चुंबकन प्रवृत्ति के जो मान हैं वो धनात्मक होते हैं और अधिक होते हैं। तो इस प्रकार से चुंबकन प्रवृत्ति और चुंबकीय क्षेत्र के में जो बिहेवियर है पदार्थों का उस आधार पर हम उनको चुंबकीय रूप से तीन कैटेगरी में बांटा हमने, अनुचुंबकीय, लोह चुंबकीय और प्रतिचुंबकीय। अब यहाँ हम देखते हैं कि जब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र नहीं था पदार्थ पर, तो जो पदार्थ के एटम्स के चुंबकीय आघूर्ण थे वो विभिन्न दिशाओं में, विभिन्न दिशाओं में ओरिएंट थे, जिसकी वजह से जो कुल रैंडमली ओरिएंटेड होने की वजह से पदार्थ का कुल चुंबकीय आघूर्ण शून्य मिल रहा था। लेकिन जब हम उस पर बाह्य चुंबकीय क्षेत्र आरोपित करते हैं तो उसके फलस्वरूप जो उनके एटम्स हैं, उनके जो चुंबकीय आघूर्ण हैं, उनका ओरिएंटेशन हो जाता है चुंबकीय क्षेत्र की तरफ। इसलिए वो जिस प्रकार से उनका ओरिएंटेशन होता है उस हिसाब से उनकी चुंबकन तीव्रता बढ़ती है। और ये पाया गया है कि सामान्यतः जो पदार्थ की ऊष्मीय ऊर्जा है वो उसका विरोध करती है। जो ऊर्जा, गति ऊर्जा उनमें है, जो ऊष्मीय ऊर्जा उनमें है, वो उसका विरोध करती है। और इसकी वजह से आपके पास हम देखते हैं कि जो, जो पदार्थ का जो चुंबकीय आघूर्ण है, इसलिए जो चुंबकीय प्रवृत्ति है उनकी, वो परम ताप के व्युत्क्रमानुपाती होती है पदार्थ के सामान्यतः, कि जैसे जैसे ताप बढ़ता है वैसे वैसे उसमें चुंबकीय प्रवृत्ति में कमी आती जाती है। अब हम ये पाते हैं कि इस चुंबकीय प्रवृत्ति के लिए जब हम अनुचुंबकीय पदार्थ के लिए बात करते हैं तो अनुचुंबकीय पदार्थ के लिए चुंबकीय प्रवृत्ति जो है वो ताप के व्युत्क्रमानुपाती है। तो एक व्युत्क्रमानुपाती का जब हम नियतांक हटाते हैं, प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं, तो मुझे एक कांस्टेंट मिलता है सी। तो अनुचुंबकीय पदार्थ के लिए चुंबकन प्रवृत्ति जो मुझे मिलती है वो होती है सी अपॉन टी, जहाँ सी है क्यूरी नियतांक। और ये जो नियम है वो कहलाता है क्यूरी का नियम। लेकिन लोह चुंबकीय पदार्थ के लिए इसमें थोड़ा सा परिवर्तन आता है। हम ये कहते हैं कि लोह चुंबकीय पदार्थ की जो चुंबकीय प्रवृत्ति है that is inversely proportional to T minus T C, यानी ताप के तो व्युत्क्रमानुपाती है ही, लेकिन यहाँ पे एक नियतांक हमने और जोड़ा है, एक, एक टर्म और जोड़ी है ताप की, जिसे हम कहते हैं क्यूरी ताप। और ये अलग-अलग पदार्थों के लिए अलग-अलग होता है। और क्यूरी ताप वो ताप है जिस पर जो लोह चुंबकीय पदार्थ है उससे अधिक ताप हम कर दें तो लोह चुंबकीय पदार्थ किसमें बदल जाता है, अनुचुंबकीय पदार्थ में बदल जाता है। इसका मतलब क्यूरी ताप वो ताप है जिससे कम ताप पर तो पदार्थ क्या होगा, लोह चुंबकीय होगा, और उससे अधिक ताप पर वो क्या बन जाएगा, अनुचुंबकीय बन जाएगा। तो ये अनुचुंबकीय और लोह चुंबकीय के बीच की एक सीमा रेखा को निर्धारित करता है। अब पदार्थ के एक ग्राम के लिए जब हम चुंबकीय प्रवृत्ति को डिफाइन करते हैं तो वो कहलाती है विशिष्ट चुंबकीय प्रवृत्ति, स्पेसिफिक magnetic susceptibility. और इसका मान होता है काई एम अपॉन रो के बराबर, जहां रो क्या है, पदार्थ का घनत्व है। और अगर हम पदार्थ के लिए मोलर चुंबकीय प्रवृत्ति को डिफाइन कर रहे हैं तो हम उसके लिए चुंबकीय प्रवृत्ति को अणुभार से डिवाइड करते हैं तो काई एम का मान हो जाता है काई एम अपॉन ए। तो इस प्रकार से अलग-अलग तरीके से हम चुंबकीय प्रवृत्ति को डिफाइन कर सकते हैं। और अनुचुंबकीय लिए पदार्थ के लिए हम क्यूरी का नियम भी हमने देख लिया है और लोह चुंबकीय के लिए हमने क्यूरी वाइस का नियम भी देख लिया है। अब हम देखते हैं कि चुंबकीय पारगम्यता और चुंबकीय प्रवृत्ति में क्या संबंध है, क्योंकि ये दोनों ही पदार्थ के चुंबकीय गुणों की ओर हमें इशारा करते हैं, उस के बारे में हमें बताते हैं कि पदार्थ में कितने चुंबकीय गुण होंगे। तो इसलिए इन दोनों के मध्य जब हम संबंध देखते हैं तो हमने मान लिया कि पदार्थ को हमने क्या रखा है, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखा है, और बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर पदार्थ कैसा हो जाता है, चुंबकित हो जाता है। और चुंबकित होने पर उसमें क्या उत्पन्न हो जाएगी, चुंबकन तीव्रता उत्पन्न हो जाएगी। और चुंबकन तीव्रता के कारण भी एक चुंबकीय क्षेत्र होगा, चुंबकन क्षेत्र भी है वहाँ पर, तो जो पदार्थ का परिणामी चुंबकीय क्षेत्र होगा वो किसके द्वारा दिया जाएगा कि B is equal to mu zero H plus M, जहाँ पर m को हम हमने देख लिया है, m का रिलेशन भी h से जुड़ा हुआ है और m को हम लिखते हैं काई एम एच के बराबर। तो रिलेशन मेरे पास आ जाता है B is equal to mu zero H plus chi M H. तो यहाँ से h को मैंने बाहर ले लिया तो ये बन गया mu zero H into one plus chi M, और म्यू ज़ीरो एच को हम नीचे ले आए तो B upon H is equal to mu zero one plus chi M, और बी और एच का जो रेशियो है वो क्या कहलाती है, माध्यम की अब पदार्थ की चुंबकीय पारगम्यता हो जाती है। तो mu is equal to mu zero one plus chi M, और म्यू ज़ीरो को हम नीचे ले आते हैं इसके, तो ये बन जाती है रिलेटिव magnetic susceptibility, आपेक्षित चुंबकीय पारगम्यता कि mu R is equal to mu upon mu zero is equal to one plus chi M. तो mu R is equal to one plus chi M, ये जो संबंध है वो है चुंबकीय प्रवृत्ति और चुंबकीय पारगम्यता के मध्य संबंध। ये बिल्कुल लगभग वैसा ही है जैसे कि हम विद्युत क्षेत्रों के लिए जब बात करते हैं तो हम चुंबकीय विद्युतीय प्रवृत्ति और विद्युतीय विद्युतशीलता के मध्य हम रिलेशन निकालते हैं, यानी epsilon R is equal to one plus chi E हम रिलेशन निकालते हैं, तो ये भी रिलेशन लगभग उसके ही तुल्य है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन के चक्रण और चुंबकीय आघूर्ण की, चक्रण चुंबकीय आघूर्ण की। अब इलेक्ट्रॉन में हमने देखा कि कक्षीय संवेग के अलावा भी एक ऐसा नेट संवेग इलेक्ट्रॉन में पाया जाता है जो कि आपके पास क्वांटाइज्ड है, और इसको समझने के लिए कल्पना की गई कि इलेक्ट्रॉन में कक्षीय गति के अलावा भी एक और गति होती है जिसे हम चक्रण गति कहते हैं, कि इलेक्ट्रॉन बिल्कुल पृथ्वी की तरह, जैसे पृथ्वी सूर्य के चारों ओर भी घूमती है और अपने अक्ष पर भी चक्कर लगाती है, अपने अक्ष पर भी घूमती है, तो यानी ऑर्बिटल मोशन के साथ स्पिन मोशन भी करती है। इसी तरह इस नेज क्वांटाइज कोणीय संवेग को समझने के लिए ये माना गया कि इलेक्ट्रॉन में कक्षीय गति के अतिरिक्त भी एक और गति है, वो स्पिन मोशन उसकी, उसको नाम दिया गया। और ऐसा पाया गया कि कक्षीय इस चक्रण के कारण जो उत्पन्न कोणीय संवेग है वो उसके चुंबकीय आघूर्ण के प्रति समांतर होगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि कक्षीय कोणीय संवेग कक्षीय चुंबकीय आघूर्ण के प्रति समांतर होता है। तो जिस प्रकार से हमने रिलेशन निकाला था आपके पास कि म्यू एल का मान जो होगा वो होगा minus E upon two M into L के बराबर होगा, उसी अनुरूप इलेक्ट्रॉन के चक्रण के लिए भी एक रिलेशन लिखा गया।
और वो रिलेशन किससे दिया गया कि mu S is equal to minus G S E upon two M into S के बराबर, जहाँ जी क्या है, एक चक्रण के लिए गुणांक है जिसे स्प्लिटिंग फैक्टर भी हम कहते हैं, और इसका मान जो चक्रण गति के लिए है वो होता है दो। अगर हम इसको टू लिख देते हैं तो टू ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा, तो म्यू एस का मान मुझे मिल जाएगा minus E upon two M minus E upon M into S, क्योंकि टू तो कट गया है। तो यहाँ मैं देख रही हूँ म्यू और एस, म्यू और एस यानी कि चुंबकीय आघूर्ण और चक्रण का जो कोणीय संवेग है वो एक दूसरे के प्रति समांतर हैं, जो कि यहाँ दर्शाया गया है, एक दूसरे के विपरीत है चक्रण गति के लिए। और इसी तरह म्यू एल हमने देखा था minus E M upon two L के बराबर है। तो इन दोनों संबंधों से मैं पाती हूँ कि म्यू एस अपॉन एस का मान two upon mu L upon L के बराबर मुझे मिलता है, यानी म्यू एस अपॉन एस का मान म्यू एल अपॉन एल के दुगने के बराबर है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का जो चक्रण के कारण कोणीय संवेग है वो बिल्कुल उसी तरह दिया जाता है हम जिस प्रकार से हम कक्षीय गति के लिए देते हैं। और कक्षीय गति के लिए कोणीय संवेग एल का मान किससे लिखा जाता है, root L L plus one H cross से, जहाँ एल है कक्षीय क्वांटम संख्या। उसी तरह चक्रण के लिए जब हम कोणीय संवेग की बात करते हैं तो मुझे एस का मान क्या मिलता है, root S S plus one H cross, जहाँ एस क्या है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है, जहाँ एच क्रॉस क्या है, रेड्यूस प्लैंक कांस्टेंट है, जिसका मान होता है एच अपॉन टू पाई के बराबर, जहाँ एच क्या है, प्लैंक का क्वांटम, प्लैंक का कांस्टेंट है, जिसका मान क्या होता है six point six two into ten की पावर माइनस थर्टी फोर। अब यहाँ से हम देखते हैं कि आपके पास ये जो मान है चक्रण और का जो है जेड दिशा में कंपोनेंट भी निकलता है, और जेड दिशा में कंपोनेंट के इसके दो घटक हो सकते हैं, प्लस हाफ और माइनस हाफ। तो प्लस हाफ माइनस हाफ इसको हम कहते हैं एम एस से दर्शाते हैं, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर हो जाता है ये। तो ये एम एस के दो मान हो सकते हैं, प्लस हाफ और माइनस हाफ। प्लस हाफ बताता है इलेक्ट्रॉन की स्पिन अप को और माइनस हाफ बताता है इलेक्ट्रॉन की स्पिन डाउन को। तो जेड दिशा में दो कंपोनेंट, प्लस हाफ और माइनस हाफ। तो जब दो प्रकार के कोणीय संवेग इलेक्ट्रॉन में स्थित हैं, कक्षीय भी है और चक्रण भी है, तो जो कुल इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होता है वो इन दोनों का सदिश योग होता है, J is equal to L plus S. तो जब जिस प्रकार से हमने एल के लिए आपके पास चुंबकीय आघूर्ण लिखा, कक्षीय गति के लिए चुंबकीय आघूर्ण लिखा, इस प्रकार से जिस प्रकार से हमने चक्र इलेक्ट्रॉन की चक्रण गति के लिए हमने चुंबकीय आघूर्ण लिखा, तो इन दोनों के जो समेशन है उसके लिए जब हम कुल चुंबकीय आघूर्ण लिखते हैं तो वो म्यू जे से लिखा जाता है। और सिमिलरली मैं म्यू जे का मान क्या लिख सकती हूँ, minus G E upon two M into J.
और जे यहाँ क्या है, अगर ये आपके पास मान ले हम ये पूरी तरह कक्षीय गति हो जाए तो जे को मैं एल से रिप्लेस कर दूंगी, और जी जो कांस्टेंट है शुद्ध चक्रीय गति के लिए, चक्र कक्षीय गति के लिए, शुद्ध अगर कक्षीय गति हो रही है, ऑर्बिटल मोशन हो रही है, तो जे एल से रिप्लेस हो गया और जी को हम रिप्लेस करते हैं जी एल से, और जी एल का मान क्या होता है, वन। और अगर मान लो पूर्णतः मेरे पास चक्रण गति हो जाए तो मैं जे को किससे रिप्लेस कर दूंगी, एस से, और जी को रिप्लेस करूंगी जी एस से, जिसका मान क्या होता है, टू। तो आपको अंडरस्टूड है कि यहाँ म्यू जे की बजाय अगर आपके पास कक्षीय गति है तो जे की जगह एल, तो यहाँ म्यू एल मिलेगा, और अगर चक्रण गति है तो जे की बजाय एस रखने से क्या मिलेगा, यहाँ म्यू एस। तो ये रिलेशन जो कि मैंने ऊपर लिखे हैं चक्रण गति के और कक्षीय गति के, ये मुझे इससे मिल जाएंगे। तो मैं इन दोनों को समाहित रूप में कुल चौकोणीय संवेग से जोड़ते हुए कुल चुंबकीय आघूर्ण इलेक्ट्रॉन के लिए निकाल सकती हूँ, और उसका मान क्या लिखा जाएगा, mu J is equal to minus G E upon two M into J, जहाँ जी क्या कहलाता है, लैंडे का स्प्लिटिंग फैक्टर कहलाता है, लैंडे का विभाजन गुणांक कहलाता है, जिसे हम कक्षीय गति के लिए तो जी एल से निरूपित करते हैं, चक्रीय गति के लिए हम जी एस से निरूपित करते हैं, शुद्ध कक्षीय गति के लिए जी एल का मान वन होता है और शुद्ध चक्रण गति के लिए जी एस का मान होता है टू। तो इस प्रकार से हम इलेक्ट्रॉन के लिए भी चक्रण गति को भी डिफाइन कर सकते हैं, चक्रण के कारण चुंबकीय आघूर्ण भी निकाल सकते हैं। और अब हम अपने अगले लेक्चर में देखेंगे कि हम किस तरह से चुंबकित पदार्थ के लिए किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करते हैं, उसको डिफाइन करते हैं, जब पदार्थ समान रूप से चुंबकित हो और जब पदार्थ असमान रूप से चुंबकित हो। तो ये हमने देख लिया है कि जब हम पदार्थ पर चुंबकीय क्षेत्र लगाते हैं तो उनके चुंबकीय आघूर्ण क्या होते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में ओरिएंट होकर पदार्थ को चुंबकित करते हैं, उसमें चुंबकन तीव्रता पैदा करते हैं। तो ये चुंबकन किस तरह से किया गया है, समान रूप से किया गया है। समान रूप से करने का मतलब हर दिशा में आपके पास चुंबकन तीव्रता का मान क्या मिलेगा, पदार्थ के हर बिंदु पर चुंबकन तीव्रता का मान क्या मिलेगा, समान मिलेगा। और अगर असमान रूप से चुंबकित पदार्थ है तो पदार्थ के हर एक थोड़ी सी दूरी ट्रैवल करने पर ही पदार्थ में हम थोड़ी सी डेल्टा एक्स मान लें कि हम बहुत अल्पांश दूरी तय कर रहे हैं, तो अल्पांश दूरी तय करने पर ही चुंबकन तीव्रता का मान बदल जाएगा। तो इस प्रकार से चुंबकन तीव्रता का मान अलग अलग है अलग अलग बिंदुओं पर या समान है पदार्थ के अंदर, उस हिसाब से हम देखेंगे कि किसी भी बिंदु पर पदार्थ की चुंबकन चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या मिलेगा। धन्यवाद।